ये आकाशवाणी रायपुर है। प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ मैं शुभ्रा भट्टाचार्य। और अब पेश है आज के मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तरप्रदेश के वाराणसी में महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा मिशन का शुभारंभ किया। राज्य सरकार ने दीपावली के अवसर पर कुम्हारों, स्व सहायता समूहों और छोटे कारीगरों से कोई कर या शुल्क नहीं लेने का निर्णय लिया है। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने कहा है कि किसानों की फसल पककर तैयार, राज्य में एक नवंबर से शुरू होनी चाहिए समर्थन मूल्य पर धान खरीदी। और छत्तीसगढ़ तेलंगाना के सीमावर्ती इलाके में पुलिस के साथ मुठभेड़ में तीन माओवादी मारे गए। मौके से चार हथियार बरामद। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तरप्रदेश के वाराणसी में एक समारोह में महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा मिशन का शुभारंभ किया। इस अवसर पर श्री मोदी ने कहा कि प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा मिशन चौंसठ हजार एक सौ अस्सी करोड़ रूपये की लागत वाली विकास की सबसे बड़ी योजनाओं में से एक है। ये राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के अतिरिक्त है। केंद्र प्रायोजित इस योजना का उद्देश्य अगले छह वर्ष के लिए देश में शहरी और ग्रामीण क्षेत्रों में स्वास्थ्य बुनियादी ढांचे, निगरानी और स्वास्थ्य अनुसंधान के क्षेत्र की खाई को पाटना है। इस योजना के तहत देश के पांच लाख से अधिक आबादी वाले सभी जिलों में ब्लॉक स्तर के अस्पतालों में विशेष देखभाल सेवाएं उपलब्ध होंगी। अन्य जिलों में रेफरल सेवाओं के माध्यम से इन सुविधाओं को उपलब्ध कराया जाएगा। केंद्रीय युवा कार्य और खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने कहा है कि स्वच्छ भारत अभियान के अंतर्गत अब तक देशभर से पचहत्तर लाख किलोग्राम कचरा उठाया गया है। एक माह का ये कार्यक्रम एक अक्टूबर को शुरू किया गया था। नेहरू युवा केंद्र संगठन द्वारा चलाए गए इस कार्यक्रम का नेतृत्व युवाओं ने किया। इसके अंतर्गत देश के सात सौ चवालीस जिलों के छह लाख गांवों में कचरा मुक्त अभियान चलाया गया। श्री ठाकुर ने बताया कि पचहत्तर लाख किलोग्राम कचरा उठाने का लक्ष्य समय सीमा से पहले ही पूरा कर लिया गया। नेहरू युवा केंद्र संगठन ने अब तक स्वच्छ भारत सुरक्षित भारत अभियान के तहत देशभर से एक करोड़ किलोग्राम कचरा हटाने का लक्ष्य निर्धारित किया है। देश में अब तक एक अरब एक अरब दो करोड़ इकतीस लाख से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए जा चुके हैं। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बताया कि कल बारह लाख इकतीस हजार से अधिक कोविड रोधी टीके लगाए गए। इधर छत्तीसगढ़ में कोरोना से बचाव के लिए अब तक दो करोड़ चौबीस लाख बयालीस हजार से अधिक टीके लगाए जा चुके हैं। इस बीच कोरिया जिले के कलेक्टर श्याम धावड़े ने कोविड नाइंटीन की संभावित तीसरी लहर से बचाव के लिए जिले में शत प्रतिशत टीकाकरण पूर्ण करने के निर्देश दिए हैं। जिले के झगराखांड तथा शिवपुर चरचा नगरीय निकाय और खड़गवां विकासखंड में कोविड टीकाकरण अन्य नगरीय निकायों और विकासखंडों की तुलना में कम हुआ है।
कलेक्टर ने इन नगरीय निकायों और विकासखंड के अधिकारियों को सभी पात्र हितग्राहियों का शत प्रतिशत टीकाकरण किए जाने के लिए अंतिम चेतावनी दी है। इस बीच प्रदेश के 21 जिलों में कल कोरोना संक्रमण का कोई नया मामला नहीं आया है। वर्तमान में प्रदेश के सात जिलों में कोरोना का एक भी मरीज नहीं है। कल प्रदेश में 20 नए कोरोना संक्रमित मरीज मिले हैं। वहीं कोरोना संक्रमण की वजह से कल प्रदेश में मृत्यु का एक भी मामला सामने नहीं आया। स्थानीय कारीगरों को बढ़ावा देने के लिए राज्य सरकार ने दीपावली के अवसर पर कुम्हारों, स्व सहायता समूहों और छोटे कारीगरों से कोई कर या शुल्क नहीं लेने का निर्णय लिया है। मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने जनता से अपील की है कि दीपावली पर उपयोग में लाई जाने वाली सामग्री जहां तक संभव हो स्थानीय कारीगरों से ही खरीदें। मुख्यमंत्री ने जिला प्रशासन को कुम्हारों, स्व सहायता समूहों और छोटे कारीगरों को पूर्ण सहयोग करने और उन्हें समस्त सुविधाएं मुहैया कराने के निर्देश दिए हैं। छत्तीसगढ़ में पंचायत उपबंध अनुसूचित क्षेत्रों पर विस्तार अधिनियम पेसा के प्रभावी क्रियान्वयन के लिए नियम बनाने का काम अंतिम चरण में है। पंचायत और ग्रामीण विकास मंत्री टीएस सिंहदेव ने आज वीडियो कॉन्फ्रेंस के माध्यम से बैठक कर अधिकारियों को प्रदेश में पेसा लागू करने के लिए नियमों को अंतिम रूप देकर सहमति और आवश्यक कार्यवाही के लिए दो दिनों में संबंधित विभागों में भेजने के निर्देश दिए हैं। श्री सिंहदेव ने बैठक में कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार पेसा को लागू करने के लिए प्रतिबद्ध है। जनजातीय समाज के हितों की रक्षा और वनांचलों के विकास में उनकी सीधी भागीदारी सुनिश्चित करने में पेसा महती भूमिका निभाएगा। इससे न केवल उनकी संस्कृति, परंपरा, रीति रिवाजों और पारंपरिक ज्ञान को सुरक्षित रखा जा सकेगा, बल्कि उनके कल्याण के लिए जल, जंगल और जमीन के साथ अन्य प्राकृतिक संसाधनों को भी सहेजा जा सकेगा। उन्होंने इसके प्रभावी क्रियान्वयन के लिए अनुसूचित क्षेत्रों के रहवासियों, समुदायों, जनप्रतिनिधियों और आदिवासी मुद्दों के जानकारों से प्राप्त सुझावों को भी शामिल कर नियम तैयार करने के निर्देश दिए हैं। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने कहा है कि राज्य सरकार को आगामी एक नवंबर से समर्थन मूल्य पर धान खरीदी शुरू कर देनी चाहिए। पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष विष्णुदेव साय ने कहा कि प्रदेश के ज्यादातर हिस्सों में धान की जल्दी पकने वाली फसल पककर तैयार हो गई है और किसानों ने उसकी कटाई भी कर ली है, लेकिन सरकार ने अभी तक धान खरीदी की तारीख घोषित नहीं की है। इस कारण किसान चिंतित हैं। उन्होंने कहा कि विपक्ष में रहते हुए कांग्रेस के नेता एक नवंबर से धान खरीदी शुरू करने की मांग करते थे, लेकिन अब सत्ता में रहते हुए धान खरीदी की तारीख तक घोषित नहीं कर रहे। प्रादेशिक समाचार आप आकाशवाणी रायपुर से सुन रहे हैं। आइए लेते हैं एक छोटा सा विराम।
छत्तीसगढ़ की खबरों से है आपका वास्ता।
और खबरों की विश्वसनीयता से है हमारा वास्ता। आकाशवाणी समाचार रायपुर के प्रादेशिक समाचार बुलेटिन के साथ ही हमारे समसामयिक कार्यक्रम आप रेडियो के अलावा अपने मोबाइल पर भी सुन सकते हैं। आकाशवाणी समाचार फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब पर भी उपलब्ध है। हमारा Facebook page Chhattisgarh news on AIR, Twitter handle CG AIR news और हमारा यूट्यूब चैनल है Chhattisgarh AIR News. तो अब रेडियो के साथ ही आपके मोबाइल के जरिए भी हम पहुंच रहे हैं आप तक। छत्तीसगढ़ की हर खबर के लिए सुनते रहिए आकाशवाणी समाचार।
और अब आगे बढ़ते हैं बाकी के समाचारों की ओर। आजादी के अमृत महोत्सव पर आकाशवाणी समाचार स्वाधीनता संग्राम और उसके गौरवशाली इतिहास पर विशेष अमृत महोत्सव प्रश्नोत्तरी आयोजित कर रहा है। श्रोताओं, ये प्रश्न राष्ट्रीय स्तर पर आयोजित प्रश्नोत्तरी स्पर्धा के तहत पूछा जाएगा, इसलिए इसका जवाब प्रादेशिक बुलेटिन के क्विज के लिए निर्धारित ईमेल या मोबाइल नंबर के बजाय आज के प्रश्न के बाद बताए जाने वाले व्हाट्सएप नंबर और ईमेल पर भेजना है। अमृत महोत्सव के तहत आज का प्रश्न है, भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के निर्माता कौन थे? श्रोता अपने उत्तर व्हाट्सएप नंबर आठ आठ दो छह पांच चार छह दो छह दो या email ID Amrit Mahotsav quiz at the rate Prasar Bharati dot gov dot in पर भेज सकते हैं। इस प्रतियोगिता के लिए एक भाग्यशाली प्रतिभागी को विजेता चुना जाएगा और कल के समाचार प्रभात में उनके नाम की घोषणा की जाएगी। विजेता को ई प्रमाण पत्र और सांकेतिक पुरस्कार दिया जाएगा। राजधानी रायपुर के साइंस कॉलेज मैदान में इन दिनों राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव और राज्योत्सव की तैयारियां जोरशोर से चल रही हैं। 28 अक्टूबर को कला दलों के मार्च पास्ट के साथ राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव का शुभारंभ होगा। इस मौके पर प्रतिभागी देशों के कलाकार परंपरागत परिधानों में अपनी प्रस्तुति देंगे। समारोह स्थल पर आदिवासियों की जीवनशैली और संस्कृति पर आधारित प्रदर्शनी लगाई जाएगी। प्रदर्शनी के जरिए लोग जनजातीय परिधानों, गहनों, शिल्प और डिजाइनों से भी रूबरू होंगे। इस महोत्सव में सात देशों के नर्तक दल सहित देश के सत्ताईस राज्यों और छह केंद्रशासित प्रदेशों के उनसठ आदिवासी नर्तक दलों के लगभग एक हजार कलाकार शामिल होंगे, जिनमें तिरसठ विदेशी कलाकार भी शामिल हैं। इस बीच राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल होने आज नाइजीरिया के दस सदस्यीय कलाकारों का दल रायपुर पहुंच गया है। नाइजीरियन कलाकारों के आज स्वामी विवेकानंद एयरपोर्ट पहुंचने पर प्रदेश के संस्कृति मंत्री अमरजीत भगत ने राज्य सरकार की ओर से उनका आत्मीय स्वागत किया। फिलिस्तीन से भी अवतार सांस्कृतिक केन्द्र का दाबके कला समूह राष्ट्रीय आदिवासी नृत्य महोत्सव में शामिल होने के लिए रवाना हो रहा है।
बीजापुर जिले की सीमा से लगे तेलंगाना के मुलुगु जिले में पुलिस और माओवादियों के बीच मुठभेड़ होने की खबर है। इस मुठभेड़ में पुलिस ने तीन माओवादियों को मार गिराया है। मौके से चार हथियार भी बरामद किए गए हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार बीजापुर जिले की सीमा और तेलंगाना के मुलुगु जिले की सीमा के बीच माओवादियों की मौजूदगी की सूचना पर तेलंगाना की ग्रे हाउंड फोर्स और बीजापुर पुलिस सर्चिंग पर निकली थी। इसी दौरान जवानों के साथ माओवादियों की मुठभेड़ हो गई। इस मुठभेड़ में तीन माओवादी मारे गए हैं, जिनके शव बरामद कर लिए गए हैं। मारे गए माओवादियों के शवों को हेलीकॉप्टर से बीजापुर लाया गया है। इनमें से दो की पहचान हो गई है। पुलिस के अनुसार बदरू उर्फ कल्लू दक्षिण बस्तर संभाग में माओवादियों का नेता था। वहीं कम्मा महाराष्ट्र के गढ़चिरौली डिवीजन में सक्रिय था। सुरक्षा बलों ने घटनास्थल से एके फोर्टी सेवन, एसएलआर, एलएमजी और एयरगन बरामद की है। सरगुजा जिले में अंबिकापुर शहर से सटे गांव में हाथियों की मौजूदगी की खबर मिली है। हमारे संवाददाता ने बताया कि शहर सीमा से केवल पांच किलोमीटर के दायरे में ग्राम लब्जी और झुमरपारा थोर में चौबीस हाथियों का दल मौजूद है। हाथियों ने कई एकड़ फसल को बर्बाद कर दिया है। ये दल रात में महंगई में मौजूद था। करीब आठ से दस घंटे में पैंतीस से चालीस किलोमीटर का सफर तय कर ये दल अंबिकापुर शहर की सीमा पर पहुंच गया है। हाथियों की मौजूदगी से ग्रामीणों के साथ ही अंबिकापुर शहर के बाहरी इलाकों में रहने वाले लोगों में भी दहशत का माहौल है। मिली जानकारी के अनुसार वन विभाग का अमला हाथियों के दल को दूर खदेड़ने का प्रयास कर रहा है। इस अमले के साथ पुलिस और प्रशासन की टीम भी मौजूद है। गौरतलब है कि दो दिन पहले ही जिले में एक व्यक्ति को हाथी ने मार डाला था। एंटी करप्शन ब्यूरो एसीबी की टीम ने आज प्रदेश के अलग अलग स्थानों से रिश्वत लेते हुए चार अधिकारियों को गिरफ्तार किया है। बेमेतरा में मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना के तहत एक अभियंता को दो लाख रूपये की रिश्वत लेते, वहीं अंबिकापुर में स्कूल के प्राचार्य को दो हजार रूपये की रिश्वत लेते और दुर्ग से एक पटवारी तथा उसके सहयोगी को छह हजार रूपये की रिश्वत लेते रंगे हाथों गिरफ्तार किया गया है। अंबिकापुर के पास बीती रात एक मालगाड़ी पटरी से उतर गई। यह हादसा कमलपुर रेलवे स्टेशन के पास हुआ है। मिली जानकारी के अनुसार मालगाड़ी के आठ डिब्बे पटरी से उतर गए। इस घटना के कारण इस मार्ग पर रेल यातायात प्रभावित हुआ है। ट्रैक पर सुधार कार्य के कारण अंबिकापुर जबलपुर एक्सप्रेस को रद्द कर दिया गया है। देर शाम तक यातायात फिर बहाल होने की उम्मीद है। अब कुछ अन्य खबरें संक्षिप्त में। Shri Dhanvantari generic medical store योजना के अंतर्गत बिलासपुर संभाग में तैंतीस और दुर्ग संभाग में इक्कीस सस्ती दवा दुकानें संचालित की जा रही हैं। दुकानों में उपभोक्ताओं को गुणवत्तापूर्ण दवाएं एमआरपी से कम कीमत पर उपलब्ध कराई जा रही हैं। महासमुंद में अवैध रूप से चल रहे दो हुक्का बारों पर पुलिस ने छापा मारा है। दोनों जगहों से भारी मात्रा में हुक्का पॉट, मसाले और तंबाकूयुक्त पदार्थ जब्त किया गया है। और दुर्ग के इंदिरा मार्केट स्थित एक होटल में बीती रात आग लग गई। फायर ब्रिगेड के अमले ने रातभर के प्रयास के बाद सुबह आग पर काबू पाया। आग से होटल को काफी नुकसान पहुंचा है। वहीं इस घटना में किसी के हताहत होने की सूचना नहीं है। अंत में मुख्य समाचार एक बार फिर।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उत्तरप्रदेश के वाराणसी में महत्वाकांक्षी प्रधानमंत्री आयुष्मान भारत स्वास्थ्य बुनियादी ढांचा मिशन का शुभारंभ किया। राज्य सरकार ने दीपावली के अवसर पर कुम्हारों, स्व सहायता समूहों और छोटे कारीगरों से कोई कर या शुल्क नहीं लेने का निर्णय लिया है। भारतीय जनता पार्टी की प्रदेश इकाई ने कहा है कि किसानों की फसल पककर तैयार, राज्य में एक नवंबर से शुरू होनी चाहिए समर्थन मूल्य पर धान खरीदी। और छत्तीसगढ़ तेलंगाना के सीमावर्ती इलाके में पुलिस के साथ मुठभेड़ में तीन माओवादी मारे गए, मौके से चार हथियार बरामद। इसी के साथ प्रादेशिक समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।